नमस्कार, मैं विक्रम भगत नागवंशी और आप देख रहे हैं Madhubani News. 15 नवंबर को सातवें चरण के तहत हरलाखी प्रखंड में पंचायत चुनाव होना है। अभी हम खिरहर पंचायत में हैं और जो प्रत्याशी है वो पूरी ताकत झोंक चुके हैं। अब चुनाव जीतने के लिए हर एक कोर कसर नहीं छोड़ना चाहते। हमारे साथ दीपक कुमार जी हैं जो मुखिया पद से हैं, चुनाव लड़ रहे हैं। इनसे जानेंगे कि क्या मुद्दा। सबसे पहले दीपक जी, Madhubani News में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
दीपक जी, पहले संक्षिप्त में आप अपना परिचय बता दीजिए।
जी, मेरा नाम दीपक कुमार राय है। मैं खिरहर पंचायत निर्वाचन क्षेत्र संख्या सत्रह से मुखिया का उम्मीदवार हूँ।
दीपक जी, आप मुखिया पद के उम्मीदवार हैं, आप चुनाव लड़ रहे हैं, क्या मुद्दा है आपका, क्या उद्देश्य है और चुनाव जो लड़ रहे हैं आप क्यों लड़ रहे हैं?
देखिए, सबसे पहली बात है कि हमारे पंचायत में बहुत सारी मूलभूत सुविधाओं की कमी है, उसको सबसे पहले हम दूर करने का काम करेंगे। और जो मुखिया के मुखिया का जो अधिकार क्षेत्र में जो काम आता है, उसमें से कुछ कुछ काम ऐसा है जो हम पहले ही कुछ लोगों को सेवा के तहत करा चुके हैं, पहल से, पहल करके, चाहे वो वृद्धा पेंशन का काम हो, चाहे राशन कार्ड का काम हो। बहुत सारे लोगों का जब गरीब गुरबा कुचले हुए जो लोग थे, जिनका बहुत सारे बूढ़े लोग, दादी लोग, दादा लोग, जिनका वृद्धा पेंशन नहीं मिला था, वो हम ज़रूर पहल करके करवाए हैं। तो हम सोचे कि इतना तो करा, इतना तो कर दिए।
नहीं, जनप्रतिनिधि के होते हुए आप किसी पद पर नहीं रह करके भी अगर काम किए हैं तो आखिर जरूरत क्यों पड़ी ऐसा?
ज़रूरत इसलिए पड़ी कि जो जनप्रतिनिधि हैं वो तो जीतने को तो जीत गए, वो रहते नहीं हैं यहाँ, वो रहते हैं मधुबनी, पटना, दरभंगा, दिल्ली, बम्बे। तो लोग यहाँ पर घूम घूम के चले जाते हैं। तो लोगों को लगा कि भाई ये भी ब्लॉक में काम किया हुआ है तो ज़रूर इनसे संपर्क किया जाए। तो हमसे जो सब जो जो संपर्क किए, हम उस पर ज़रूर खड़े उतरे, उनका काम करवा करके। वो रहेंगे यहाँ तब तो लोग उनके पास जाएंगे। अभी देखिए चुनाव का समय है तो अभी मिलेंगे, चुनाव ख़त्म हो जाएगा तो नहीं मिलेंगे। इसीलिए हम चुनाव मैदान में आए।
उद्देश्य क्या है फिर अगर आप जो जीत के आते हैं तो सबसे पहली प्राथमिकता क्या होगी?
सबसे पहली प्राथमिकता होगी कि देखिए, चुनाव तो एक अलग चीज़ है, मतलब पाँच साल पर चुनाव आता है जाता है। जो लोगों का काम है, जैसे कि वृद्धा पेंशन का काम है, इंदिरा आवास का काम है, मान लीजिए रोड का काम है, तो इंदिरा आवास रोड सबका काम, उसके लिए तो सिस्टम में आना पड़ेगा, ये तो ऐसे होगा नहीं। तो इसीलिए हम मुखिया का उम्मीदवारी दिए और हम जनता का समर्थन हमारे साथ में है। तो जनता ने कहा कि आप सिस्टम में आइए, उसके लिए मुखिया बनिए आप, मेरा समर्थन आपके साथ में है। तो इसीलिए हम उम्मीदवारी दिए कि लोगों को सेवा और बेहतर तरीके से कर सके, इसीलिए हम उम्मीदवारी दिए हैं।
खिरहर पंचायत, खिरहर गांव है, आपराधिक मामले में यहाँ पर साधुओं की हत्या हो जाती है, तो रीजन क्या है? इतने जो नाम है खिरहर का कहीं ना कहीं एक गया है।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, कुछ लोग जो असामाजिक तत्व हैं वो चाहता है कि भाई गांव में गंदा माहौल पैदा करें, हालांकि उनकी मंशा कभी पूरी होने वाली नहीं है और जो सिस्टम में लोग बैठे हुए हैं कहीं ना कहीं उसकी लापरवाही के चलते ही ये सब चीज़ होता है। तो हम चाहते हैं कि ये सिस्टम में आकर के सबसे पहले इसको भी ख़त्म करने का काम करेंगे।
आप अगर जीत करके आते हैं तो शिक्षा और स्वास्थ्य पर क्या काम करेंगे?
बिल्कुल, जो हम तो चाहेंगे कि भाई जो बच्चे लोग हैं, चाहेंगे कि जो सरकारी जो स्कूल हैं, प्राइमरी स्कूल, उसको बेहतर बनाने का काम करेंगे। सम, समन्वय स्थापित करके ज़रूर बेहतर से बेहतर बच्चों को शिक्षा दिलाने का काम ज़रूर करेंगे।
स्वास्थ्य के लिए?
बिल्कुल, जो स्वास्थ्य है हमारे यहाँ प्राथमिक उप स्वास्थ्य केंद्र, उसका आप हाल जाके देखिए क्या है। उसमें डॉक्टर नहीं बैठते हैं, नर्सेस नहीं आती हैं, कभी आती हैं कभी जाती हैं। तो ये सब काम तो मुखिया का कम से कम तो पहल तो करना चाहिए, वो बिल्कुल नहीं करते हैं। वो वो सीधा मतलब यहाँ रहते ही नहीं है। कभी जो है एक महीना दो महीना में आते हैं, कुछ कुछ अपना बोल दिए, चल निकल गए। जनता यहाँ भटक रही है, जनता को सही शासन करने वाला चाहिए और मतलब काम करने वाला चाहिए और जनता का समर्थन हमारे साथ में है। और जनता ने कहा है कि आप आगे बढ़िए, आपके पीछे ज़रूर हम खड़े हैं।
बात आती है किसानों की, तो जो यह हमारा इलाका है बाढ़ और सुखाड़ का इलाका है, किसान के साथ एक बड़ी विपदा हो जाती है, तो किसानों के लिए आपके पास क्या है रोड मैप?
देखिए, किसानों के लिए सबसे पहले तो जो योजनाएं हैं, किसान सम्मान निधि योजनाएं जो भारत सरकार छः छः हज़ार रुपया साल में देती है। बहुत लोग ऐसे भी हैं जो सही जगह पे नहीं पहुंचते हैं, जो कृषि सलाहकार हैं उनके पास ढंग से नहीं पहुंच पाते हैं, इसलिए उनका काम नहीं हो पा रहा है। तो वो हम चाहेंगे कि जिनके पास भी खेत है, जो किसान हैं, वो सबसे पहले इनका लाभ उठाए और जो ही उनको मदद जो सर, भारत सरकार देती है उनका वो पैसे का लाभ उठा करके और खेती पर ध्यान दे और ज़रूर मतलब कि ये काम भी हम करने का काम करेंगे।
आधी आबादी की बात हो, महिलाओं की बात हो, तो नारी सशक्तिकरण और महिलाओं के अधिकार के लिए क्या है आपके पास रोड मैप?
जी देखिए, जो बूढ़ी महिलाएं हैं वो घर में रहती हैं, उनको वृद्धा पेंशन जो होता है वो नहीं मिल पाता है, जानकारी नहीं रहता है, तो जानकारी के अभाव में उन्हें मिल नहीं पाता है। तो वो सब भी हम दिला दिलाए भी हैं, पहले भी पहल से दिलाए हैं, मेहनत करके दिलवाए हैं और ब्लॉक जा कर के जो भी हमसे बना वो ज़रूर हम किए हैं और आगे भी करेंगे, ये हमारा वादा है।
जी, और अंत में दीपक जी, आप जनता से क्या कुछ अपील करना चाहेंगे? जब वोट मांगने जा रहे हैं तो जनता अभी आपको देख रही है Madhubani News के माध्यम से, तो क्या अपील करना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले जनता से तो हम यही अपील करना चाहेंगे कि जो आप लोग हमें प्यार इतना दिन से देते आ रहे हैं, आशीर्वाद देते आ रहे हैं, और आपके प्यार और आशीर्वाद के बदौलत ही हम आगे बढ़ रहे हैं। और जो आप लोगों ने जो हमें प्रेरणा दी है आगे बढ़ने की, तो कृपया इस प्यार और आशीर्वाद को बनाए रखें, तब जा कर के हम कुछ कर पाएंगे और आपके लिए भी कुछ कर पाएंगे।
दीपक जी, आप भ्रष्टाचार पे कुछ बोल रहे थे।
बिल्कुल, देखिए यहाँ बहुत सारे जो बिचौलिए हैं, जो बिचौलिया का काम करते हैं, इंदिरा आवास में आप दस हज़ार, पंद्रह हज़ार दीजिएगा तो ही आपका पास होगा। तो ये सब भी तो काम मुखिया का है जो उस पर अंकुश लगाए, वो तो रहते नहीं हैं, तो लोग यहाँ ठगी का शिकार हो जाते हैं। वृद्धा पेंशन में पाँच पाँच सौ छः छः सौ रुपया लोगों से ठगा जाता है। तो सबसे पहले तो इस पर हम अंकुश लगाने का काम करेंगे।
निश्चित रूप से भ्रष्टाचार पे तो अंकुश होना ही चाहिए। तो ये थे दीपक जी, दीपक कुमार राय, जो मुखिया पद के उम्मीदवार हैं खिरहर पंचायत से। तो बहुत बहुत धन्यवाद। आप Madhubani News देख रहे हैं, अगर हमारे पेज को देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।